Hello guys, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज है एट्थ ऑफ दिसंबर और हमेशा की तरह दोस्तों डेली सुबह आठ बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं सुबह पाँच बजे और आठ बजे इंपॉर्टेंट current affairs जो कि आपके इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर में से होती है। ओके गाइस, तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है आठ बज के जो है वो तीन मिनट हो चुके हैं और इसी के साथ हम लोग आज का हमारे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है वो सारे के सारे हम लोग कवर करने वाले हैं। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या-क्या कौन-कौन से एग्जाम है जो कि हमारे लिए कवर करना ज़रूरी है। अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं गाइस तो आपको ये सेशन रेगुलर देखना बहुत ज़रूरी है और आपको यहाँ से seventy to eighty percent current affair के क्वेश्चन एज इट इज है जो कि आपको किसी भी एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ओके गाइस, कंटेंट की बात करें तो सबसे पहले तो हम लोग प्रीवियस डे के क्वेश्चन है वो कवर करेंगे। उसके बाद में आज का कोट ऑफ द डे क्या है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। आज के सारे न्यूज़पेपर, आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, एक फन फैक्ट देखेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग, पांच वोकैबुलरी द हिंदू में से और लास्ट में पांच क्वेश्चन है जो कि मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले कल के क्वेश्चन कवर कर लेते हैं। यूएनडीपी कौन से साल में स्टैब्लिश है जो कि हुआ था? कल मैंने आपसे पहला सवाल ये पूछा था, आपका आंसर 1965 आया, बिल्कुल सही जवाब है, डी आपका सही आंसर। मैंने पूछा था कि मैक्सिमम टाइम डेविस कप जो है वो कौन से कंट्री ने जीता था, तो आपका आंसर क्या होगा? यूएसए आपका सही जवाब होगा। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन योजना के लिए अधिकतम आयु सीमा क्या है? तो 18 साल से लेकर 40 साल तक का दोस्तों ये ब्रैकेट है। अब आप 55 साल के हो जाओगे, बोलोगे मुझे पेंशन स्कीम में एनरोल होना है, तो वो तो मतलब नहीं है उस चीज़ का, तो है ना, इसीलिए दोस्तों 40 साल यहाँ पे रखी गई है। नेक्स्ट है, एफआईएच जूनियर हॉकी विश्व कप 2021 में भारत किस स्थान पे रहा? तो हमने दोस्तों थर्ड स्थान के लिए फ्रांस के साथ में हमारा मुकाबला हुआ था, लेकिन हम हार गए थे, तो हम लोग अभी फोर्थ पोजीशन के ऊपर हैं जो कि इस टूर्नामेंट में रहे। 6 दिसंबर 1992 को कौन सा इवेंट हुआ था? तो ये था दोस्तों देश में आ, बहुत ज़्यादा टेंशन और एक पीरियड जो था ये रहा था, ये बाबरी मस्जिद डिमोलिशन का रहा था। डी आपका सही आंसर होगा। ठीक है गाइज, उसके अलावा जैसा कि आप सभी को मालूम है, अगर आप इंडिया में किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन घर बैठे करना चाहते हो, टॉप एजुकेटर से इंडिया के पढ़ना चाहते हो, तो आप Unacademy प्लस का सहारा ले सकते हैं, जहां पे सारे टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाते हैं। आपको पीडीएफ, टेस्ट सीरीज, सब कुछ आपको पूरा कंटेंट आपको मिलता है। आप रेफरल कोड आपको लगाना होता है बी एच यू टेन या फिर भुनेश टेन, जिससे आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाता है। UPSC, PCS, Defence, Banking, SSC सभी एग्जाम में। ssc में आप देख सकते हैं दोस्तों कि अभी अगर आप 24 मंथ की प्रिपरेशन करते हैं तो मात्र ढाई सौ रुपये पर मंथ में, और आइकॉनिक के साथ में साढ़े तीन सौ रुपये पर मंथ में बी एच यू टेन लगा के आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। आपको ऐप डाउनलोड करना होता है, मोबाइल नंबर डालना होता है, यहाँ पे अपना गोल सिलेक्ट करना होता है, जो भी आपका गोल है, कैसे जो भी आप एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो, गोल सेलेक्ट करिएगा, प्लस पे जाइएगा, गेट सब्सक्रिप्शन पे, बारह या चौबीस मंथ और बी एच यू टेन है जो कि आप यहाँ पे लगा सकते हैं। स्पेशल क्लास की बात करें, आज सुबह अभी जस्ट नौ बजे ही स्पेशल क्लास है, ये क्लास ख़त्म करते ही तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और जीएस का फाउंडेशन बैच आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि अभी मैं पढ़ा रहा हूँ ssc कैटेगरी के अंदर। एक बच्चे की एजुकेशन आप स्पॉन्सर कर सकते हैं smile for all society dot O R G के वेबसाइट पे जाके। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो जॉब एजुकेशन की वजह से कर रहे हैं तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है किसी एक बच्चे को एक पिज़्ज़ा की कॉस्ट में एजुकेशन देने को लेकर मदद की जाए। तो आप एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन के थ्रू कर सकते हैं, आप वॉलंटियर भी बन सकते हैं अपने सिटी के अंदर। और गाइज नौ तारीख से जो है वो प्राइस हाइक होने वाली है, ये एनुअल प्राइस हाइक है, हर साल होती है। तो आपको जो भी एग्जाम का सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप ले लीजिएगा, वरना प्राइसेस बढ़ जाएंगे। B H U ten referral code आप काम में ले सकते हैं। ओके, आज का कोट ऑफ द डे देखते हैं जो कि यहाँ पे अल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा एक बार एक बात बोली गई थी, a ship is a ship is always safe at the shore but that is not what it is made for. तो बिल्कुल सही बात है जो कि इनके द्वारा बोली गई। देखिए सबसे ज़्यादा सेफ्टी जो है ना वो एक शिप की कहाँ पे होती है, जब वो कोने में खड़ा रहता है, लेकिन क्या वो इस चीज़ के लिए बना हुआ है क्या? इंसान भी दोस्तों कुछ इसी प्रकार से होता है। हम लोग हमेशा सेफ्टी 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 की तरफ सोचते रहते हैं, लेकिन एक्चुअली के अंदर दोस्तों हम लोग भी जो है उस चीज़ के लिए हंड्रेड परसेंट नहीं बने हैं। लाइफ में रिस्क लेना ज़रूरी होता है। अगर आप जिसको भी दुनिया में फॉलो करते हो, किसी को भी अगर आप अप्रिशिएट करते हो, अगर आप उनकी लाइफ को निकालोगे ना तो आप देखोगे कि बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है जो कि उनकी लाइफ में रहा था। इसी वजह से मतलब वो आज एक दुनिया के लिए, बाकी के लिए मोटिवेशन फैक्टर है जो कि बने हुए हैं। आपकी लाइफ में भी जब जब आप रिस्क लोगे, जब जब आप थोड़ा अलग करोगे, जब जब आप ऐसा काम करोगे जो कि दुनिया को पसंद नहीं आता है, दुनिया की नज़र में वो सेफ काम नहीं है, है ना, हमेशा दोस्तों यकीन मानिए आप एक ऐसा रास्ता ओपन कर रहे हैं अपने लिए या दूसरों के लिए, जहां पे आप दूसरों के लिए एक बहुत बड़ा सोर्स है जो कि बनेंगे। तो एक बहुत अच्छी बात है जो कि यहाँ पे अल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा बोली गई, शिप जो हमेशा शोर के ऊपर कोने में खड़ा सेफ रहता है, लेकिन वो उस चीज़ के लिए नहीं बना हुआ है। उम्मीद करता हूँ कि आप इस बात से ज़रूर कुछ सीखेंगे। चलिए आगे बात करते हैं आज के द हिंदू की तरफ। आज के द हिंदू की बात करें दोस्तों तो सबसे पहले यहाँ पे नागालैंड चाहता है कि अफ्सपा जो है वो रिपील कर दिया जाए। उन्होंने हॉर्नबिल फेस्टिवल जो कि बहुत ही फेमस फेस्टिवल है, दिसंबर के अंदर होता है, वो भी यहाँ पे दोस्तों कैंसिल कर दिया है। ओके, तो अफ्सपा के बारे में मैंने कल आपको काफ़ी डिटेल में बताया था, तो कल का वीडियो देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखा है तो। फार्मर यूनियन दोस्तों आज मीटिंग हो रही है, हो सकता है प्रोटेस्ट एंड है जो कि कर दें या फिर एमएसपी वाले इशू के बाद में करें। ममता बनर्जी ने बोला है कि बीएसएफ जो पर्सनल है उनको हैबिटेशन में अलाउ ना किया जाए। आपको मालूम है ना रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अमेंडमेंट किया गया था, उन्होंने बोला था कि जो बीएसएफ है वो हमारे जो भी बॉर्डर वाले राज्य है ना, तो पहले पंद्रह किलोमीटर तक का इनका एरिया था जहाँ तक ये जांच पूरा इन्वेस्टिगेशन करते थे, पूरा काम इनके पास था। अभी वो बढ़ा के चालीस किलोमीटर कर दिया गया था। तो ममता बनर्जी ने पुलिस को बोला है कि भैया चालीस पंद्रह किलोमीटर तक ही रिस्ट्रिक्ट किया जाए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे डैम को की फोटो दिखाई गई है, यहाँ पे टीएमसी का स्टेटमेंट है और यहाँ पे ओमिक्रॉन को लेकर है कि ये जो वेव है ना ये काफ़ी माइल्ड है। रिपोर्ट में दोस्तों बताया गया है कि अगर ये केसेस फैलते भी है ना तो इसमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट या हॉस्पिटलाइजेशन की जो रिक्वायरमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा कम है जो कि पड़ रही है। ये बात मैंने आपको कुछ दिन पहले भी जो है वो रिपीट करी थी। ठीक है गाइज, तो ये पूरा का पूरा यहाँ पे सुधा भारद्वाज को सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है वो रिलीज करने के लिए बोल दिया है। भीमा कोरेगांव केस के अंदर ये तीन साल से यूएपीए है जो कि इनके ऊपर लगा हुआ था, अभी बॉम्बे हाईकोर्ट ने और अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी इनको रिलीज करने के लिए बोल दिया। यहाँ पे दोस्तों एक यूपी की न्यूज़ है। तो ये पूरा का पूरा फ्रंट पेज है। अगर मैं बात करूँ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इस फ्रंट पेज के ऊपर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों पेज नंबर पाँच की तरफ। पेज नंबर पाँच जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। हम लोग बात करेंगे हाइड्रोजन सल्फाइड को लेकर। देखिए दोस्तों अभी रिसेंटली जो है ना, एक सॉरी, यहाँ पे दो न्यूज़ है, एक तो ये वाली है और एक ये हैदराबाद वाली है। दो न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे डिटेल में। सबसे पहले कर, बात करेंगे हैदराबाद के अंदर। तो यू, आपको मालूम है यूएस की एरोस्पेस और Defence मेजर कंपनी है लॉकहीड मार्टिन, दुनिया की सबसे बड़ी दोस्तों कंपनी मानी जाती है। कल परसों मैंने आपको बताया भी था, जो कि आर्म्स बनाती है और बेचती है लॉकहीड मार्टिन। ओके, अभी ये लोग क्या कर रहे हैं, टाटा के साथ में दोस्तों इन्होंने एमओयू साइन किया। Tata Lockheed Martin aero structure company है दोस्तों जो कि मिलकर बनाई गई है, जो कि इंडिया के अंदर सामान का प्रोडक्शन है जो कि करेगी। क्या बनाएगी ये? ये बनाएगी आपके विंग्स। जैसे कि आपको मालूम है कि जो भी फाइटर प्लेन्स होते हैं ना, उनके विंग्स जो होते हैं ना, तो ये विंग्स अलग जगह पे बनते हैं, बॉडी अलग जगह पे बनती है, उनके जो पहिए होते हैं वो अलग जगह पे बनते हैं, तो सब अलग अलग तरीके से बन के असेंबल होते हैं ना। और मेजरली जो बड़ी बड़ी कंपनी है वो भी इसी तरीके से फॉर्मेशन करती है। तो ये मिलके क्या बनाने वाले हैं, फाइटर विंग है जो कि बनाने वाले हैं। ठीक है, तो उनका प्रोटोटाइप है जो कि पहले हैदराबाद में बनाया जाएगा, उसके बाद में सक्सेसफुल हुआ तो दोनों को प्रोड्यूस करेंगे फ्यूचर के अंदर फाइटर विंग्स। ओके, तो इस कंपनी का नाम रखा गया है T L M A L, joint venture है टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड और Lockheed Martin aeronautics building limited के बीच में। 2018 के अंदर ये एग्रीमेंट है दोस्तों जो कि दोनों के बीच में हुआ था कि फाइटर विंग के प्रोटोटाइप है जो कि बनाएंगे। इससे क्या होगा कि मैन्युफैक्चरिंग और जो डिलीवरी कैपेबिलिटी है वो लॉकहीड मार्टिन की भी इंप्रूव होगी और हमारे देश में भी क्या होगा, फर्स्ट फाइटर विंग प्रोटोटाइप जो है वो हमारे यहाँ पे भी बनना चालू होगा। समझ गए। और यहाँ पे तेलंगाना के जो इंडस्ट्रीज और IT minister हैं उन्होंने भी दोस्तों यहाँ पे इनके साथ में मुलाकात करती है और यहीं पर इसको सेटअप करने के लिए बोला गया है। ठीक है, चलिए, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, पेपर में आपसे सवाल पूछा जा सकता है। आने वाले टाइम पे एफ इक्कीस जो फाइटर प्लेन है ना, उन सबके फाइटर विंग्स है जो कि यहाँ पर ही बन सकते हैं। सेकंड, ये यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात, दुनिया के दोस्तों दस सबसे बड़े मिलिट्री के अंदर खर्चा करने वाले कंट्री कौन से हैं? तो 2021 के अंदर सिपरी की रिपोर्ट आई थी जिसमें 2020 के बताए गए, तो यूएसए आप देख सकते हैं 778 बिलियन डॉलर ओके खर्चा है जो कि यूएसए करता है। उसके बाद में यूके 59 और उसके बाद में यूके नहीं है, उसके बाद में सेकंड पे है चाइना, आप देख सकते हैं ढाई सौ टू फिफ्टी टू बिलियन।
उसके बाद में तीसरे नंबर पे हम लोग हैं इंडिया 72 बिलियन डॉलर के आसपास, ठीक है। तो यूएसए और चाइना ये जो खर्चा करते हैं वो अपनी Defence कैपेसिटी को भी दिखाने की कोशिश करते हैं, अपने Defence को स्ट्रॉन्ग करते हैं, लेकिन इनको बेचना होता है, इसलिए खर्चा करना भी बहुत ज़रूरी है। तो यूएसए तो आपको मालूम है पूरी दुनिया में हथियार सप्लाई करने का काम करते हैं ये लोग, ठीक है। यूके उसके बाद में ये दुनिया के सबसे ज़्यादा स्पेंडर के तौर पर है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये देखिए सारे कंट्रीज़ का अगर आप देखोगे तो सबने अपना बजट है जो कि 2019 से इंक्रीज़ किया। USA 778 billion dollar, China 252 billion dollar, India 72 billion dollar, उसके बाद रशिया 61 बिलियन डॉलर, ठीक है। तो ये भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है।
ठीक है, यू उसके बाद में ये दुनिया के सबसे ज़्यादा स्पेंडर के तौर पर है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये देखिए सारे कंट्रीज का अगर आप देखोगे तो सबने अपना बजट है जो कि 2019 से इंक्रीज किया।
चलिए ठीक है, अगर मैं जीडीपी के हिसाब से बात करूं कि कौन सा देश अपने जीडीपी का सबसे ज़्यादा हिस्सा है जो कि खर्च करता है,
तो ये भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है।
ओके, अगर मैं ये बात करूं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ओमान दोस्तों, सऊदी अरेबिया, अल्जीरिया, कुवैत, ये ऐसे चार कंट्रीज हैं जो कि मैक्सिमम पोर्शन जो है अपना जीडीपी का मिलिट्री के ऊपर खर्च कर रहे हैं। और ये सारे मिडिल ईस्ट वाले कंट्रीज है, एक Africa, Algeria, Kuwait Middle East है, इसराइल मिडिल ईस्ट है। इसराइल के तो खैर प्रॉब्लम भी है क्योंकि चारों तरफ से घिरा हुआ है, प्रॉब्लम है, तो उसको तो खैर बनता भी है। बाकी आप देख सकते हैं मेजरली मेजरली है ना। चलिए आगे बात करते हैं। अगर हम लोग हमारे देश की बात करें इंडिया की, तो हम लोग हमारे जीडीपी का 2.11% है जो कि जीडीपी Defence के ऊपर खर्चा करते हैं। 15% दोस्तों शेयर हमारे ग्लोबल आर्म के इंपोर्ट के अंदर, 72 बिलियन डॉलर के आसपास हमने बजट है जो कि 21-22 में बजा बनाया है, और 19% इंक्रीज है जो कि पिछले वाले के अंदर देखने को मिला है। ठीक है गाइज,
लोग हमारे देश की बात करें इंडिया की, तो हम लोग हमारे
ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और
पंद्रह परसेंट दोस्तों शेयर हमारे ग्लोबल आर्म के इंपोर्ट के अंदर।
ये देखिए सेकंड लार्जेस्ट आर्मी है हमारे पूरी दुनिया में। डीआरडीओ के जो प्रोजेक्ट अभी चल रहे हैं 7 से 8 बिलियन डॉलर के चल रहे हैं। और सृजन पोर्टल है जो कि हमने दोस्तों बना रखा है प्रमोट करने के लिए इंडिजीनियसनेस, है ना। इसके ऊपर कई सारे स्पेयर और कई सारे सामान है जो कि हम लोग खुद बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। आगे बात करते हैं हाइड्रोजन सल्फाइड को लेकर। एक और दोस्तों बहुत बड़ी न्यूज़ है, वो क्या है, एचआईवी को लेकर। देखो आपको मालूम है एचआईवी दोस्तों एक ऐसी समस्या है पूरी दुनिया के अंदर जिसको लेकर अभी तक कोई भी 100% मेडिसिन, 100% वैक्सीन ऐसा कुछ भी नहीं बना है। एचआईवी का ही दोस्तों बड़ा रूप जो होता है ना, जिसको लास्ट स्टेज कहते हैं, उसको अपन बोलते हैं दोस्तों एड्स। एचआईवी क्या है? ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी, ठीक है। एचआईवी क्या है? ह्यूमन इम्यूनो वायरस है, अपनी बॉडी के अंदर हमारी इम्यूनिटी को जो है वो डिस्टॉर्ट करता है, तो इसको इसलिए हम लोग ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस है जो कि कहते हैं। ह्यूमन की बॉडी में इम्यूनिटी सिस्टम को क्या करता है, डेफिशिएट करता है, इसलिए हम उसको ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस है जो कि कहते हैं। जरूरी नहीं होता जिसकी बॉडी में एचआईवी है उसकी वो एड्स से ग्रसित हो, ये जरूरी नहीं है पहली बात तो, क्योंकि एचआईवी का ही एडवांस वर्जन जो लास्ट स्टेज होती है उसको हम लोग एड्स है जो कि कहते हैं।
समझ गए? रिसर्चर दोस्तों इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ने कोलैबोरेशन किया और यहाँ पे पता लगाया कि जो हाइड्रोजन सल्फाइड है ना, एच टू एस जिसको हम लोग कहते हैं, ये जो गैस है वो क्या करती है, सप्रेस करती है दोस्तों एच आई वी को।
डेफिशिएंट जो कि कहते हैं, ज़रूरी नहीं होता
तो हमारे रिसर्च में पता करा, करा गया है कि एच टू एस का डायरेक्ट इफेक्ट है रिड्यूस करना रेट का जो वायरस मल्टीप्लाई होता है ह्यूमन बॉडी के अंदर। होता क्या है, ये वायरस हमारे बॉडी में मल्टीप्लाई होता है, हमारी डिफिशियंसी को, हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को खत्म करता है, वाइट ब्लड सेल जो हमारे लड़ने का काम करते हैं बॉडी में उनको खत्म करने की कोशिश करता है। तो वो जो इम्पैक्ट है ना उसको काफ़ी कम कर देता है दोस्तों एच टू एस जो है ये गैस है वो यहाँ पे बताई गई है। समझ गए? आपको मालूम है अभी नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं पूरी दुनिया में ट्रीटमेंट जो चलता है उसको बोलते हैं C A R T.
रेट का
C A R T इसको बोलते हैं कंबाइंड एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी। तो ये एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी है जो कि एच आई वी के लिए काम में ली जाती है, लेकिन ये कोई क्योर जो है वो नहीं मानी जाती है। बस ये कि कोई इंसान अगर पाँच साल जी रहा है तो सी ए आर टी थेरेपी अगर लेगा, एंटी रिट्रोवायरल थेरेपी लेगा, तो पाँच की जगह दस साल जी सकता है। समझ गए? लेकिन ये कंप्लीटली उसको सप्रेस करने के ऊपर काम नहीं करती। लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन सल्फाइड का जो ब्रेक थ्रू पता किया गया है, ये पता किया है कि इसके नेगेटिव इफेक्ट भी नहीं है बॉडी के ऊपर, साथ में ये सप्रेस करने के ऊपर भी काम आ रही है। अब ये जो रिसर्च पेपर है वो तो अभी पब्लिश भी हुए हैं, अब देखते हैं आने वाले दिनों के ऊपर इसके ऊपर क्या और एक्स्ट्रा जो है वो काम होता है और किस तरीके से हम लोग दुनिया में एच आई वी से लड़ने को लेकर ऑर्गन डैमेज जो होते हैं, इन्फ्लेमेशन जो बॉडी के अंदर होती है, है ना, इनको रोकने में हम लोग काम करते हैं। तो ये हमारे कंट्री के अंदर ही दोस्तों बेंगलुरु के अंदर आई I S C के अंदर रिसर्च है जो कि करी गई। Department of bio microbiology, cell biology, है ना, सी I D R, ये सारे के सारे लोग थे जो कि इस रिसर्च के अंदर इंक्लूडेड थे। अब देखिए दोस्तों, ये है एच आई वी और ये है एड्स। कई लोग जो है वो दोनों को एक ही मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। एच आई वी का मतलब होता है human deficiency, human immuno deficiency virus होता है। एड्स का मतलब होता है अक्वायर्ड ह्यूमन डेफिशिएंसी सिंड्रोम। ये अक्वायर हो चुका है बॉडी में, यानी कि लेटर स्टेज है। ये इम्यूनिटी सिस्टम को डिस्टॉर्ट करता है दोस्तों। ये लास्ट स्टेज होती है हमारी एच आई वी की एड्स। पेशेंट जो है वो माइनर डिफिकल्टीज होती है एच आई वी में, लेकिन एड्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा सवियर डिफिकल्टीज है जो कि देखने को मिलती है।
अब देखिए दोस्तों, ये है एचआईवी और ये है एड्स के।
समझ गए? ये देखिए, तो दुनिया में सबसे पहले अगर मैं इसकी हिस्ट्री की बात करूं कि एचआईवी की शुरुआत कहां पे हुई थी, तो एचआईवी वायरस दोस्तों सबसे पहले किनशासा के अंदर देखने को मिला था, कांगो के अंदर 1920 के टाइम पे। समझ गए? जब एचआईवी ऐसा माना जाता है कि चिंपैंजी से दोस्तों ह्यूमन के अंदर है जो कि ट्रांसफर हुआ है। आपको मालूम है दोस्तों, इंसान जो है वो जानवर खाते हुए आया है, है ना, बहुत पहले से। तो चिंपांजी के अंदर ये वायरस था और जब उसने मार के उसको खाया तो ब्लड उसकी बॉडी में गया। उसके बाद में 1980 तक तो दोस्तों ये पता ही नहीं था कि कितने लोगों को एड्स है जो कि हो रखा है, है ना। धीरे धीरे उसके सिम्टम्स के बारे में भी पता नहीं था, लेकिन ओवर द टाइम जो है दोस्तों आ, पता लगने लगा 1970 1980 के अंदर अफ्रीका के अंदर ही, कॉन्गो इन देशों के अंदर, कि जब पहली बार मृत्यु हुई एक इंसान की 1969 में हुई थी पहली मृत्यु, तब पता लगा कि ये एचआईवी बोलते हैं इस वायरस को और ये एड्स से जो कि हुआ है।
एचआईवी करता क्या है दोस्तों, हमारी बॉडी में सी डी फोर के ऊपर अटैक करता है। ये क्या है, सी डी फोर एक वाइट ब्लड सेल होता है जो कि हमारे बॉडी में इम्यूनिटी सिस्टम को इम्प्रूव रखता है।
पता नहीं था, लेकिन ओवर the time
अगर इस सी डी फोर को दोस्तों एच आई वी ने अटैक कर दिया और ख़त्म कर दिया तो आपकी बॉडी में लड़ने की कैपेसिटी खत्म हो जाएगी। अगर आपके कोल्ड हो गया तो अब भी आपकी बॉडी में सही नहीं हो पाएगा। नॉर्मली सी डी फोर दोस्तों कितने होते हैं बॉडी में, 500 से 1600 होते हैं, लेकिन जब ये एच आई वी से इन्फेक्ट होते हैं ये बॉडी, तब हमारी बॉडी में सी डी फोर गिर के 200 रह जाते हैं। अब ये 200 के साथ में कैसे कोई लड़ेगा, ये प्रॉब्लम होती है। धीरे धीरे कैंसर के इन्फेक्शन बढ़ जाना, माइनर इंजरी जो है, बीमार होना, ये सारे के सारे ट्रीट करना इनको बहुत ही मुश्किल है जो कि हो जाता है। समझ गए। ट्रांसमिशन होता है दोस्तों बॉडी के ब्लड के द्वारा, सीमन के द्वारा, वजाइनल सिक्रेशन के द्वारा, ब्रेस्ट मिल्क के द्वारा, ये सारे के सारे फ्लूइड है जिसकी वजह से ट्रांसमिशन होता है,
जब हमारी बॉडी
है ना। और ठीक है,
के साथ में कैसे कोई लड़ेगा, ये प्रॉब्लम।
और अनडिटेक्टेबल एचआईवी, जब बॉडी के अंदर एचआईवी की बहुत ही कम नंबर होता है ना, तब वो ब्लड टेस्ट के अंदर भी जो है वो डिटेक्ट नहीं होता है। एक्चुअली के अंदर एड्स के लिए पता करने के लिए एक होता है एलिसा टेस्ट। एलिसा टेस्ट है जो कि किया जाता है जब बॉडी में बहुत सारे हो जाते हैं ना ये नंबर्स एचआईवी के, तब ये टेस्ट में पता लगाया जाता है। सिम्टम्स दोस्तों 2 से 6 वीक तक तो बहुत ही माइल्ड होते हैं, है ना, ज़्यादा नहीं होते। थ्रोट में सॉर होना, पसीने आना, मसल में एक होना, बॉडी पेन होना, नाइट, है ना, रैशेस होना, ये सब कुछ है जो कि देखने को मिलते हैं। ग्लोबल अगर मैं स्टेट्स की बात करें तो पूरी दुनिया में ऐसा माना जाता है कि 7 करोड़ से भी ज़्यादा लोग हैं जो कि एचआईवी से इन्फेक्टेड है और 3.5 करोड़ लोगों की मृत्यु है जो कि देखने को मिलती है। ओके, ग्लोबली 36 मिलियन पीपल जो है वो आज भी एचआईवी के साथ में रह रहे हैं 2017 तक, और 59% ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी एंटी रिट्रोवायरल ड्रग है जो कि उनके पास में अवेलेबल है। दुनिया में अफ्रीकन रीजन दोस्तों मोस्ट अफेक्टेड रीजन है जो कि माना जाता है। हमारे देश की बात करें तो हमारे देश में दोस्तों 2 करोड़ के आसपास लोग माने जाते हैं। 87,000 केसेस 2017 में देखने को मिले, लेकिन डिक्लाइन, डिक्लाइन भी जो है हमने काफ़ी किया है क्योंकि एड्स के प्रोग्राम है जो कि काफ़ी सारे चलाए जाते हैं। ठीक है, कई सारे फैक्टर के ऊपर दोस्तों डिपेंड करता है कि एक एड्स वाला पर्सन, एचआईवी वाला पर्सन कितने साल है जो कि रहेगा, जैसे कि उसकी एज क्या है, बॉडी की एबिलिटी क्या है, क्वालिटी कैसी है, है ना, इन सब चीज़ों के ऊपर मैटर करता है। चलिए, एचआईवी और एच आई वी टू दो तरीके के वायरस है जो कि देखने को मिलते हैं। लोगों को एक्चुअली में 1 के बारे में पता होता है क्योंकि नॉर्मली जो है 1 ही है जो कि मेजॉरिटी ऑफ केसेस देखने को मिलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, एच आई वी टू भी होता है जो कि लेस कॉमन है और आपको वेस्ट और सेंट्रल अफ्रीकन रीजन के अंदर देखने को मिलेगा। हालांकि दोस्तों एड्स जो है वो दोनों से ही होता है, है ना। एच आई वी टू को पता करना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि उसके केसेस भी बहुत ही कम होते हैं। प्रिवेंशन का एक सिंपल तरीका है दोस्तों, सेफ सेक्स, टेस्टिंग करवाना, काउंसलिंग करना, वॉलंटरी मेडिकल मेल, ओके, सर्कमसिजन, ये कुछ तरीके हैं जिससे प्रिवेंशन किया जा सकता है।
यूएन एड्स के बारे में बात करें तो एक ऑर्गेनाइजेशन भी बनाई गई यूएन के द्वारा 1996 के अंदर इन केसेस को रोकने को लेकर। इनफैक्ट आपका जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 3 है, है ना, हेल्थ को लेकर, उसके अंदर भी इसको इंक्लूड किया गया है। जेनेवा में हेडक्वार्टर है और पूरी दुनिया में ये रोकथाम को लेकर काम करते हैं। एक गुड न्यूज़ दोस्तों ये है कि रिसेंटली एक पर्सन जो कि लंदन के अंदर एचआईवी से इन्फेक्टेड था, उसको लंदन पेशेंट नाम दिया गया था, वो सेकंड पर्सन है आफ्टर द रे ब्राउन जिनको क्योर किया गया एचआईवी से। एक टेक्निक होती है सीसीआरबी डेल्टा 32 टेक्निक, इस टेक्निक के द्वारा दोस्तों दो लोगों को जो है वो क्योर कर दिया गया। तो ये एक गुड न्यूज़ है जो कि पूरी दुनिया के पास में फिलहाल एचआईवी एड्स को लेकर। ठीक है गाइज, तो उम्मीद करता हूं कि आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी और समझ में आ गया होगा। ओके, आगे बात करते हैं जो कि पेज नंबर 7 डेटा पॉइंट को लेकर, जो कि दोस्तों साइलेंट विक्टिम ऑफ वायलेंस को लेकर बोला गया है। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है इंपॉर्टेंट, लेकिन गाइज ये ऐसे कुछ टॉपिक्स होते हैं जिनके ऊपर बात करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। हमारे देश में हर 3 में से एक महिला ने दोस्तों डोमेस्टिक वायलेंस जो है वो एक्सपीरियंस है जो कि करी है, और वो भी किससे, अपने स्पाउस से। उसको बोलते हैं स्पाउसल वायलेंस, फिजिकल या फिर सेक्सुअल इन नेचर। तो ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के अंदर दोस्तों बताया गया है। एक्सपीरियंस जो है वो आज भी दोस्तों महिलाएं हैं जो कि इस तरीके से कर रही है। 5 साल बाद में अगर N H, N H F S 2015-16 से कंपेयर किया जाए, सोलह, पंद्रह सोलह से अगर मैं 19-21 को कंपेयर करूं 4 से 5 वाले सर्वे को, ओके, तो यहाँ पे उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। हालांकि 1.9% रिडक्शन है जो कि पिछले 5 सालों के अंदर देखने को मिला है। आंध्र प्रदेश में मैक्सिमम है, गुजरात, बिहार, ये 3 राज्यों में मैक्सिमम वायलेंस है जो कि किसी भी महिला के खिलाफ आफ्टर द शादी जो है वो देखने को मिली है। तो ये बहुत ही गलत इंसिडेंट है जो कि आ, किसी भी कंट्री में या किसी भी शहर में किसी भी इंसान के साथ में किया जा सकता है। उम्मीद करता हूँ गाइस कि आप लोग इतने एजुकेटेड है, भविष्य में किसी भी तरीके से इन चीज़ों को ना सपोर्ट करेंगे और ना इन चीज़ों में इन्वॉल्व होंगे। एक, एक मेल के लिए, एक पुरुष के लिए सबसे घटिया चीज़ जो उसकी लाइफ में हो सकती है वो यही हो सकती है कि वो अपनी वाइफ के ऊपर, गर्लफ्रेंड के ऊपर या किसी भी महिला के ऊपर है जो कि वो हाथ उठाए। मतलब सबसे घटिया चीज़ है जो कि वो कोई भी कर सकता है। हो सकता है, देखिए, गलती आप भी बहुत करते हैं, गलती आपसे भी बहुत सारी होती है, लाइफ में होती है, लेकिन ऐसा नहीं होता कि कोई भी आपके ऊपर, आपको भी जो है वो ठीक है, पेरेंट्स की बात अलग होती है, पेरेंट्स वाली कहानी अलग है, समझ गए। लेकिन जब आप अपनी वाइफ को या वाइफ हस्बैंड के ऊपर इस तरीके से हाथ उठाए, सबसे ज़्यादा घटिया एक्ट है जो कि कोई किसी के ऊपर कर सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इन चीज़ों के अंदर कभी भी जो है इन चीज़ों को सपोर्ट नहीं करेंगे और ना ही इन चीज़ों को मोटिवेट करेंगे किसी को, है ना। अक्सर मैंने लोगों को देखा है, लोगों को ये बोलते हुए कि नहीं ऐसा तो होता ही है ना, ये तो प्रथा है, ये तो समाज है, ये तो वो चीज़ें हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं होता है, है ना। आपकी एजुकेशन दोस्तों सबसे ज़्यादा हैम्पर तभी करती है तब आप कुछ ऐसी चीज़ें करते हो जो कि इंसान के सबसे ज़्यादा खिलाफ होते हैं। ये राज्य दोस्तों सबसे ज़्यादा डोमेस्टिक वायलेंस है जो कि यहाँ पे देखने को मिलती है। कर्नाटका हुआ, है ना, इसके अलावा जम्मू कश्मीर हुआ, और आ, ये देखिए यूपी के अंदर चौंतीस परसेंट महिलाओं ने विटनेस किया, तमिलनाडु में थर्टी एट, कर्नाटका में फोर्टी फोर, जो लीस्ट है वो हिमाचल है eight point three, Kerala nine point nine, है ना। और छः हज़ार के डोमेस्टिक वायलेंस की कंप्लेन भी जो है वो रजिस्टर करी गई है। तो ये यहाँ पे दोस्तों बताए गए। एक वक्त पे केसेस कम हो गए थे, लेकिन अभी अभी धीरे धीरे जो है वापस से बढ़ना स्टार्ट हो गए हैं। चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि है पेज नंबर ग्यारह। यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है दोस्तों यूएई की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ठीक है। यूएई और साथ में ओलंपिक बाइकॉट दोनों को लेकर बात करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों तो चाइना ने वार्न किया है ट्यूसडे को यूएस को कि वो प्राइस पे करेगा अगर उसने डिप्लोमेटिक बाइकॉट है जो कि बीजिंग के विंटर ओलंपिक्स का किया है तो ह्यूमन राइट के कंसर्न को लेकर। आपको मालूम है दोस्तों एक तरीके से साइलेंट वॉर जो कि अभी आ, आगे बढ़ गई है और स्पोर्ट्स तक भी पहुंच गई है। वो क्या है दोस्तों, यूएस और चाइना के मुद्दे को लेकर, जिसमें यूएस ने बोला है कि वो विंटर ओलंपिक्स जो कि अभी चाइना में होने वाले हैं उनका डिप्लोमेटिक बाइकॉट करेगा। डिप्लोमेटिक बाइकॉट का मतलब है कि कोई भी अपने ऑफिशियल को वो नहीं भेजेगा। अगर इसका मतलब ये नहीं कि वो पार्टिसिपेट नहीं करेगा, नहीं, सारे स्पोर्ट्समैन पार्टिसिपेट करेंगे यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे ऑफिशियल पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। ओके, तो यहाँ पे चाइना ने भी बोला है कि उसको प्राइस है जो कि पे करना पड़ेगा अगर उसने इस तरीके से किया तो, ठीक है। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने भी इसको प्योरली पॉलिटिकल डिसीजन है जो कि बोला है हर एक गवर्नमेंट का, और आईओसी जो है वो पॉलिटिकली न्यूट्रल है, तो वो किसी भी तरीके से किसी भी कंट्री को आपस ना तो उनको फेवर करना चाहती है ना ही वो उनको फेवर करना चाहती है। ओके गाइस, तो यहाँ पे official boycott, diplomatic boycott Olympic 2022 में करने के लिए बोल दिया गया है, जो कि बीजिंग के अंदर होने वाला है। यूएस का ये कहना है कि चाइना के अंदर जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है, एट्रोसिटीज हो रही है, उसकी वजह से वो बाइकॉट है जो कि कर रहा है। इसको डिप्लोमेटिक बाइकॉट नाम है जो कि दिया गया है। ओके, सारे के सारे एथलीट है जो कि पार्टिसिपेट करेंगे। यहाँ पे तीन कारण बताए गए, एक तो ताइवान और तिब्बत के अंदर जो सिचुएशन है उसको लेकर, जो कि ताइवान चाइना ने कंट्रोल किया हुआ है पावर से, क्रैकडाउन जो हांगकांग में किया हुआ है, और साथ में माइनॉरिटी मुस्लिम्स, यूगर मुस्लिम जो शिंजियांग वाले प्रोविंस में रहते हैं उनके अब्यूज़ को लेकर, जहाँ पे पूरी वर्ल्ड दोस्तों इनको अब क्रिटिसाइज है चाइना को जो कि हमेशा करते हुए आया है। तो ये तीन कारण की वजह से बाइकॉट करने के लिए यूएस ने बोला है। इससे पहले भी दोस्तों ऐसा हो चुका है कि यूएस ने पहले भी बाइकॉट किया है। यूएस ने उन्नीस सौ अस्सी के अंदर एक बार कंप्लीट बाइकॉट है जो कि ओलंपिक को कर दिया था। उस टाइम पे यूएसएसआर के अंदर ये ओलंपिक है जो कि होने वाला था, लेकिन यूएसए ने कहा था कि सोवियत यूनियन की जो मिलिट्री प्रेजेंस है अफगानिस्तान में, उसके वजह से उसने बाइकॉट है जो कि किया था। एक्चुअली हुआ क्या था, 79 के अंदर सोवियत के जो ट्रुप्स थे उन्होंने अफगानिस्तान के ऊपर इन्वेड किया और वहाँ की कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को सपोर्ट किया, समझ गए। और जो उस टाइम पे दोस्तों जब ये कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को सपोर्ट किया था जब यूएसएसआर ने, तब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात ये हुई थी कि अफगानिस्तान दोस्तों डेवलपमेंट के पाथ पे पहुंच गया था। ये अफगानिस्तान के लिए बहुत अच्छी बात थी। लेकिन जब यूएसआर ने जब छोड़ा, उसके बाद में फिर तालिबान ने लोगों को भरोसा दिलाया कि नहीं मैं जो है आपके देश को अच्छे तरीके से चलाऊंगा, यूएसएसआर को तो हमने निकाल दिया। यूएसएसआर को निकाला नहीं था एक्चुअली, यूएसएसआर खुद निकला था।
ओके, यूएसएसआर और तीन चार देशों के बीच में नेगोशिएशन हुआ था कि अब इनकी जो गवर्नमेंट है वो स्टेबल है तो इस कंट्री को छोड़ दिया जाए। तो रशिया ने खुद ने छोड़ दिया। खुद ने छोड़ने के बाद में वहाँ की गवर्नमेंट जो है संभाल नहीं पाई और वहाँ पे तालिबान के हाथों गिर गई। अदरवाइज उस ज़माने में जो है वो अफगानिस्तान काफ़ी डेवलपमेंट कर रहा था, महिलाओं को राइट्स बहुत थे, लोग काफ़ी आगे बढ़ रहे थे, मतलब कुल मिला के इंडिया के बराबर डेवलपमेंट रेट है जो कि वहाँ पे पहुँच गई थी। लेकिन 1980 के अंदर जब यूएस ने बाइकआउट किया तो दुनिया के 60 कंट्रीज ने दोस्तों, okay, in 1980 around 60 country refuse to compete in Olympics. आप देख सकते हो चाइना, जापान, दुनिया के कई सारे कंट्रीज ने जो है वो यूएसएसआर को बाइकआउट है जो कि ओलंपिक का कर दिया था। इस बार दोस्तों चाइना जो है समर और विंटर ओलंपिक दोनों को होस्ट करने वाला है और पहला फर्स्ट टाइम है ओलंपिक हिस्ट्री के अंदर जो कि कंट्री समर और, और विंटर ओलंपिक दोनों को होस्ट करेगा। ठीक है, 4 साल के अंदर दोनों ओलंपिक्स होते हैं, दो दो गैप साल के गैप के अंदर विंटर और समर ओलंपिक्स है जो कि करवाए जाते हैं। विंटर ओलंपिक्स की बात करें तो छोटा इवेंट होता है, लेकिन समर ओलंपिक्स अपने आप में बहुत बड़ा इवेंट है जो कि होता है। ओके गाइज, चलिए ठीक है, और आईओसी है जो कि इसको करवाता है। आईओसी देखो होस्टिंग राइट जो होते हैं ना वो कई सारे देश है जो कि पार्टिसिपेट करते हैं, उसके बाद में बिट करते हैं, बिट मारते हैं कि हम लोग होस्ट करेंगे। कई सारे क्राइटेरियाज होते हैं क्योंकि बहुत बड़ा इवेंट होता है, बहुत पैसा चाहिए होता है, बहुत जगह चाहिए होती है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है, स्पोर्ट्समैन है, सिक्योरिटी है, दुनिया भर के तामझाम है जो कि एक ओलंपिक के अंदर होते हैं और एक कंट्री काफ़ी पैसा भी कमाता है। ओके, फिर कई सारे फैक्टर्स को देखते हुए, बिडिंग प्रोसेस को देखते हुए वोटिंग होती है और उसके बाद में होस्ट सिटी है जो कि सेलेक्ट करी जाती है। अगर मैं 2020 की बात करूं तो अभी 21 के अंदर है जो कि टोक्यो में करवाया गया, 24 में पेरिस में होगा। यह है समर ओलंपिक्स के बारे में बात कर रहा हूं। उसके बाद में लॉस एंजलिस में 28 में, उसके बाद में ब्रिस्बेन के अंदर। ठीक है, 14 के अंदर दोस्तों सोची में हुआ विंटर ओलंपिक्स, फिर प्योंगचांग में, ये देखिए 2022 अगले साल बीजिंग में होने वाला है। फिर 26 के अंदर होगा मिलान और कॉर्टिना के अंदर, है ना। तो अब देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, 2028 की प्रॉब्लम है। 28 के अंदर यूएसए में होगा ओलंपिक, तब हो सकता है चाइना भी बाइकआउट कर दे, लेकिन उस, उस चीज़ के अंदर बहुत सारे साल बाकी है। बाइडन वाइडन तो मुझे लगता है कि <laughs> पता नहीं कहाँ चल फंसेंगे, वो काफ़ी बुजुर्ग आदमी है।
चौदह के अंदर दोस्तों सोची में हुआ विंटर ओलंपिक्स।
चलिए आगे बात करते हैं जो कि है यूएई को लेकर। दोस्तों यूएई ने भी दोस्तों क्या किया है, वर्ल्ड ग्लोबल, यूएई भी एक तरीके से ग्लोबल कंट्री बनना चाहता है। ग्लोबल सिटीज़ ने दोस्तों दुबई, अबू धाबी ये सब तो बना ही दिया ऑलरेडी, और अपने काम करने के तरीके सबको जो है वो ग्लोबली ये मूव कर रहा है। अब उसने क्या कर दिया है, सैटरडे और संडे दोस्तों छुट्टी कर दी है और फ्राइडे का भी उसने हाफ डे कर दिया है। यहाँ पे जो भी काम होंगे वो साढ़े चार दिन ही काम है जो कि किया जाएगा पूरे वीक के अंदर। सैटरडे संडे वीकेंड है जो कि इसने कर दिया है। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज तो दोस्तों फ्राइडे को भी हाफ डे है जो कि ले सकते हैं। ओके गाइज, ये मूव क्यों किया गया है, क्योंकि अपने जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, देखो दुबई में दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनी काम कर रही है आज के टाइम पे, ओके, तो वो क्या करना चाहते हैं, वेस्टर्न शेड्यूल को मैच करना चाहते हैं, इसीलिए दोस्तों उसने ये स्टेप है जो कि लिया है। इससे पहले दोस्तों लेबनान हो गया, टर्की हो गया, ये लोग भी फाइव डे वीक के ऊपर ही दोस्तों काम करते हैं और ये भी सैटरडे संडे ऑफ है जो कि करते हैं। तो यही एक कारण है दुबई के सऊदी अरेबिया के साथ में बहुत ही स्टिफ कंपटीशन है जो कि टूरिज्म को लेकर, बाकी चीज़ों को लेकर यूएई का चल रहा है। इसीलिए वो चाहता है कि दुबई अट्रैक्ट, दुबई एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन बने, वीकेंड के ऊपर लोग घूमने आए। इनफैक्ट जो डोमेस्टिक लोग हैं वो भी आपस में क्या करें, ट्रैवल करें दुबई के अंदर, यूएई के अंदर, और इनकी इकोनॉमी को जो है वो बूस्ट मिले और साथ में वर्क और लाइफस्टाइल जो है वो दोनों बैलेंसिंग है जो कि हो सके। इसी तरीके से दोस्तों दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज तो ऐसे हैं जिन्होंने फोर डे वीक है जो कि कर रखा है, हफ्ते में चार दिन फोर डे वीक है जो कि कर रखा है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ आइसलैंड की, वैसे ही जापान दोस्तों एक हार्ड वर्किंग कंट्री माना जाता है, मतलब बहुत ही हार्ड वर्किंग। जापान के लिए ऐसा बोला जाता है कि यहाँ के लोग मतलब सोते ही नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा काम करवाते हैं मतलब। <laughs> लेकिन यहाँ पे कुछ टाइम पहले इन्होंने भी वर्क लाइफ बैलेंस को इम्प्रूव करने के लिए दोस्तों फोर डे वीक का अनाउंसमेंट है जो कि किया था। इसी प्रकार से न्यूजीलैंड, स्कॉटलैंड, स्पेन, ये सारे कंट्रीज ने दोस्तों ये प्रोजेक्ट है जो कि यहाँ पे लॉन्च कर रखे हैं। आगे बात करते हैं इंडिया के अंदर भी ये कल्चर, देखो फाइव डे कल्चर तो फाइव डे वीक तो कल्चर इंडिया में भी आ चुका है, ऐसी बात नहीं है। जितने भी आज के टाइम के जो प्रेजेंट स्टार्टअप्स है ना, प्रेजेंट जो कंपनीज है जो कि आज की जनरेशन के लोगों के द्वारा बनाई गई है, हाँ है ना, जो अपनी जनरेशन के लोगों के द्वारा बनाई गई है, अपन लोग समझते हैं मतलब है ना इन चीज़ों को कि यार लोग बहुत काम करते हैं, बारह बारह दस दस बारह बारह घंटे काम करते हैं, ओके, तो ठीक है दो दिन का उनका ऑफ बनता है मतलब है ना। लेकिन जो पहले के लोग थे ना दोस्तों, वो लोग इस चीज़ को नहीं समझते थे, वो तो सातों दिन ही जो है काम करवाया करते थे। <laughs> लेकिन आज की जनरेशन थोड़ा बहुत समझती है इन चीज़ों को, क्या होता है ऑफ, क्या होता है हॉलीडेज़, क्या होता है घूमना, है ना, क्या होता है जो आपके इंटरेस्ट के काम को परस्यू करना। ओके, आपको मालूम है एक बार कि अरविंद केजरीवाल जी जब पहले टाटा के टीसीएस में काम करते थे तो उन्होंने टाटा को ये बात बोली थी। हालांकि टाटा बहुत ही अच्छा वर्किंग कल्चर है टाटा का, मतलब Tata one of the best companies है जो कि मानी जाती है वर्किंग कल्चर में, आ, हर चीज़ के अंदर। लेकिन एक छोटा सा इंसिडेंट है, तो उन्होंने बोला था कि भाई मैं टीसीएस में के बजाय मैं टाटा ट्रस्ट में काम करना चाहूँगा। तो टाटा ने बोला था कि नहीं, आपको हमने रिक्रूट किया है ओके टीसीएस के लिए, मतलब आपको काम, मतलब टीसीएस में या दूसरी किसी टाटा कंपनी में काम करते थे, आ, हमने इसलिए रिक्रूट किया है आपको, हम एनजीओ में वाली सेक्टर में नहीं डाल सकते। तो उस वजह से अरविंद केजरीवाल ने वो जॉब छोड़ी थी। उसके बाद वो सोशल वेलफेयर में चले गए थे और फिर काम करते करते आज कहाँ पे पहुँचे हैं, है ना। तो पहले ये फ्लेक्सिबिलिटी नहीं हुआ करती, आज के टाइम पे ये फ्लेक्सिबिलिटी बहुत होती है। चलिए ठीक है, अगर मैं स्पोर्ट्स की बात करूं तो यहाँ पे जो हमारे लिए है दोस्तों वो साबरी को लेकर है। देखिए आपको मालूम है वर्ल्ड बॉक्सिंग काउंसिल जो है ना, ये भी क्या कर रहा है, एक्सपेंशन के ऊपर काम कर रहा है ताकि बॉक्सिंग को पूरी दुनिया में प्रमोट किया जा सके। और फ्री स्टाइल बॉक्सिंग, एक तो होता है प्रोफेशनल बॉक्सिंग को, एक तो होती है ओलंपिक वाली बॉक्सिंग जिसको अमेच्योर बॉक्सिंग बोलते हैं, और एक होती है प्रोफेशनल बॉक्सिंग जो आज, आज के, आज के टाइम पे अपने विजेंद्र सिंह जी भी लड़ते हैं, मोहम्मद अली, टाइसन, ये सब लोग जो थे ना ये ओलंपिक में पार्टिसिपेट नहीं करते थे, प्रोफेशनल बॉक्सर्स थे। ये बॉक्सिंग बहुत ही तगड़े लेवल की मानी जाती है, जो ओलंपिक में होती है उससे ज़्यादा हाई प्रोफेशनल हाई लेवल की मानी जाती है। तो इंडिया के अंदर भी एक इन्होंने चैंपियनशिप करवाई थी, इंडिया चैंपियनशिप डब्ल्यूबीसी। तो इसके अंदर चेन्नई के साबरी है वो दोस्तों इंडिया के चैंपियन है जो कि बने हैं, समझ गए, ये बात आपको ध्यान रखनी है। आगे बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस को लेकर। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो है दोस्तों इंडिया को लेकर एक और बैड न्यूज़ जो कि हमारे कंट्री के लेकर है, सुनने में अच्छा नहीं लगेगा लेकिन क्या करें, रियलिटी है और पेपर के लिए इंपॉर्टेंट भी है। तो दोस्तों इंडिया को पुअर और वेरी अनइक्वल कंट्री के अंदर है जो कि इंक्लूड किया गया है। रिसेंटली वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 है जो कि जारी करी गई, जिसमें बताया गया कि हमारे देश के जो टॉप 10% लोग हैं वो देश की 57% वेल्थ को जो है वो अपने पास में रखे हुए हैं।
बैड न्यूज़ जो कि हमारे
ओके, और जो बॉटम के जो पचा, जो बॉटम के हमारे देश के 50% लोग हैं, 50% पॉपुलेशन, उनके पास मात्र 13% दोस्तों शेयर, शेयर है।
तो दोस्तों इंडिया
मतलब 50% पॉपुलेशन के पास में तो 13% वेल्थ है और टॉप 10% लोगों के पास में देश की 57% वेल्थ है जो कि आज के टाइम पे है। इसमें से भी अगर आप टॉप 10% में से भी अगर आप मेरे ख्याल से, आ, टॉप 100 को निकाल लोगे तो 40% तो उन्हीं के पास ही चली जाएगी। अडानी अंबानी अगर ऊपर के 100 लोग निकाल लोगे तो टॉप 10 में भी परसेंटेज के अंदर में से भी अगर 100 निकालोगे तो ये बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी है जो कि देश में बताई गई है। ओके, 2020 के अंदर पूरी दुनिया के अंदर, आ, इनकम तो खैर ग्लोबल इनकम तो कम हुई, जिसमें रिच कंट्रीज़ की कम हुई, लो इनकम कंट्रीज़ बाकी सबकी, और इनइक्वालिटी जो है वो ना सिर्फ दोस्तों इंडिया के अंदर वैसे भी लेकिन पूरी दुनिया के अंदर ही ज़्यादा हुई है, ये भी एक फैक्ट है। ओके, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमारे यहाँ पे दोस्तों वेरी अनइक्वल वाली कैटेगरी में हमको यहाँ पे डाला गया है, ये हमारे लिए चिंता की बात है। मतलब, आ, मैं हमेशा ये बात हमेशा रिपीट करता हूँ आपको कि कोई भी पैसे कमा रहा है या फिर कोई भी बहुत ज़्यादा पैसे कमा रहा है तो उसको अपनी सोसाइटी के बारे में भी सोचना चाहिए और उसको डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए। मतलब कोई भी कंट्री या कोई भी समाज आगे नहीं बढ़ेगा तब तक वेल्थ का सर्कुलेशन इस तरीके से नहीं बढ़ेगा, ऊपर से नीचे। जब आपने अगर बहुत ज़्यादा पैसे कमा लिए और आप रिच हो चुके हो तो इट इज़ इंपॉर्टेंट कि उसको सर्कुलेट करके डाउन द लाइन जो लोग हैं ना उसको बेनिफिट पहुंचा के इन लोगों को ऊपर है जो कि लेके आया जाए, तब जाके समाज में से इनइक्वालिटी, गरीबी, पॉवर्टी, हंगर है ना, माल न्यूट्रिशन, इन सारी समस्याओं का समाधान है जो कि हो सकता है। अगर ये टॉप 10 देश के अगर 57% जो देश की वेल्थ है वो अपने पास ही लेके रखेंगे तो हमारा कंट्री दोस्तों पुअर था और आज भी पुअर है। इस पुअर वाली कैटेगरी में से हम लोग नहीं निकल पाएंगे।
ओके, तो ये चीज़ ज़रूरी है कि देश में फिलेंथ्रॉपी जो है वो बढ़ना बहुत ज़रूरी है, जिसके अंदर हम लोग बहुत ही पीछे हैं। जबकि पूरी सदी के सबसे बड़े जो फिलेंथ्रोपिस्ट है दोस्तों वो हमारे देश के ही माने जाते हैं। आपको मालूम है जे आर डी टाटा, उससे पहले जमशेद जी टाटा जो थे वो, ओके, तो उन्होंने बहुत मतलब उन्होंने सदी के सबसे बड़े डोनर है, फिलेंथ्रोपिस्ट है जो कि वो माने जाते हैं।
सर ये टॉप टेन
क्योंकि टी सी एस, क्योंकि टाटा सन्स का सत्तर परसेंट जो भी पैसा जो कमाते हैं टाटाज, टाटा कमाते हैं वो पूरा का पूरा डोनेशन में अच्छे काम में जाता है। इसी तरीके से देश के तो टॉप टेन परसेंट जो लोग हैं ना, जिनके पास में फिफ्टी सेवन परसेंट वेल्थ है, अगर वो भी सोचने लगे तो यकीन मानिए हमारे देश को वापस से पुराने वाला सोने की चिड़िया बनने से कोई नहीं रोक सकता। तो यहाँ पे यही पूरा स्टेट्स है जो कि यहाँ पे बताया गया है कि जो तीस परसेंट लोग हैं उनके पास में वेल्थ बहुत ही कम है। मिडिल क्लास जो है उनके पास में भी सात लाख रुपए के आसपास बताई गई है, जो तीस परसेंट है देश के, यह है मिडिल क्लास। ओके, इसी प्रकार से जो टॉप, टॉप टेन परसेंट है जो रिच है उनके पास में वेल्थ सिक्सटी,
अच्छे काम सेवन परसेंट भी सोचने लगे तो यकीन मानिए
कितना तीन करोड़ से भी ज़्यादा का बताया गया है। ये सारे के सारे नंबर्स यहाँ पे दिए गए हैं। चलिए ठीक है, काफ़ी बड़ा आर्टिकल है।
तीस परसेंट बहुत ही कम है। मिडिल
पूरी दुनिया में दोस्तों जो मीना कंट्रीज है ना, Middle East and North Africa, Middle East है ना, मिडिल ईस्ट जो ये सीरिया, लेबनान, इराक, ईरान ये वाला जो एरिया है, और जो नॉर्थ अफ्रीका वाले कंट्री है, दुनिया में मोस्ट अनइक्वल रीजन है जो कि बताया गया है। और पूरी दुनिया में सबसे कम जो इनइक्वालिटी है वो है दोस्तों यूरोप के अंदर। Europe has the lowest inequality level, report में बताया गया है। यूरोप के अंदर बताया गया है कि जो टॉप टेन परसेंट लोग हैं, ओके, वो छत्तीस इनकम जो शेयर है वो छत्तीस परसेंट लोगों के पास में है। मीना कंट्रीज के अंदर फिफ्टी एट परसेंट लोगों के पास में है, मतलब फिफ्टी एट परसेंट है टॉप टेन लोगों के पास में। तो ये यहाँ पे बताया गया है, ठीक है।
जो कि बताया
चलिए आगे बात करते हैं ज्ञानपीठ अवार्ड को लेकर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस दो अवार्ड है जो कि एक साथ दिए गए। आसाम के पोएट नीलमणि जी को फिफ्टी सिक्स ज्ञानपीठ अवार्ड और कोंकणी नोवेलिस्ट दामोदर जी को दोस्तों 57 ज्ञानपीठ अवार्ड से रिसेंटली सम्मानित किया गया। देश का सबसे बड़ा दोस्तों लिटरेचर का अवार्ड है जो कि माना जाता है। अगर आप आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन करते हो लिटरेचर में तब इस अवार्ड से सम्मानित है जो कि किया जाता है। समझ गए मेरी बात? ये बात आपको ध्यान रखना है। दामोदर जी दोस्तों गोवा से बिलोंग करते हैं, साहित्य अकेडमी अवार्ड भी इनको मिल चुका है और भी बहुत सारे अवार्ड है जो कि इनको मिल चुके हैं। ओके, चलिए ठीक है। अगर आप ज्ञानपीठ की बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं चौदह लाख रुपए का इसमें अवार्ड मिलता है। नाइनटीन सिक्सटी फाइव में पहली बार शुरुआत करी गई दो हज़ार उन्नीस के अंदर।
सबसे बड़ा दोस्तों लिटरेचर का अवार्ड है जो कि माना जाता है। अगर आप आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन
एक बच्चा बोल रहा है कि सर
सम्मानित है जो कि किया जाता है।
ये बराबरी जो है वो कभी नहीं होगी। मुझे मालूम है यार, जो हम लोग सोचते हैं हमारे कंट्री के लिए कि एक ऐसा कंट्री होगा एकदम, है ना, राम राज्य वाली टाइप होगा, मुझे मालूम है मतलब ऐसा नहीं हो सकता, दुनिया के किसी भी कंट्री में नहीं हो सकता, लेकिन बड़ी हुई चीज़ को कम ज़रूर किया जा सकता है। अगर मैं आपको ये बोलूँ कि आपको दो टाइम भूखे रहना है और मैं आपको एक ऑप्शन दूँ कि यार ठीक है आज से आपको एक टाइम भूखे रहना है, तो आपको नहीं लगेगा कि यार मतलब काफ़ी कुछ अच्छा हो गया, एटलीस्ट मैं दो बार से तो एक टाइम तो। बस यही दोस्तों ज़िंदगी का फ़लसफ़ा होता है कि आपको कंट्रीब्यूट करना होता है। मुझे मालूम है आप हंड्रेड परसेंट एलिमिनेशन किसी भी चीज़ को नहीं कर सकते, हंड्रेड परसेंट सेटिस्फैक्शन आप किसी को नहीं दे सकते, हंड्रेड परसेंट खुश आप किसी को नहीं कर सकते, लेकिन चीज़ों को कम ज़रूर कर सकते हो। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, अगर आपकी प्रॉब्लम थोड़ी भी कम हो जाए, देश की प्रॉब्लम थोड़ी कम हो जाए, तो ये भी एक अपने आप में बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है और ऐसे करते करते ही चीज़ें इंप्रूव होती है। समझ गए? चलिए, आपने रंग दे बसंती में सुना होगा ना एक डायलॉग, कोई भी देश परफेक्ट नहीं होता, परफेक्ट बनाने की कोशिश करनी होती है और परफेक्ट धीरे धीरे चीज़ें बनती है, है ना। पहली बार दोस्तों ज्ञानपीठ अवार्ड जो मिला था वो शंकर जी को मिला था, फर्स्ट विनर थे ये। जब आप आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन करते हो लिटरेचर में तब इस अवार्ड से मिलता है। जो आपकी एट्थ शेड्यूल लैंग्वेजेस है ना, एट्थ शेड्यूल के अंदर, ओके, बाईस लैंग्वेजेस प्लस इंग्लिश, इसके अंदर अगर आप कुछ अच्छा लिखते हो तब आपको इस अवार्ड से सम्मानित किया जाता है और ये पॉस्टुमसली नहीं मिलता है।
परफेक्ट नहीं होता, बनाने की कोशिश करनी होती है और परफेक्ट भी।
समझ गए? चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों अनिल मेनन जी को लेकर। नासा ने दोस्तों क्या किया है, अपने दस ऐसे एस्ट्रोनॉट को चुना है जो कि आने वाले नासा के मिशन को सक्सेसफुल बनाने को लेकर काम करेंगे। इसमें एक इंडियन ओरिजिन फिजिशियन भी है अनिल मेनन जी, ओके, यहाँ के लेफ्टिनेंट कर्नल है यूएस की एयरफोर्स के अंदर। इनको भी दोस्तों है ना इस वाली कैटेगरी के अंदर इंक्लूड किया गया है। समझ गए मेरी बात? इंडियन इमिग्रेंट्स और यूक्रेनियन पेरेंट्स के ये बच्चे थे। स्पेस एक्स की फर्स्ट फ्लाइट सर्जन रहे, कंपनी के first human to space NASA का जो स्पेस एक्स का डेमो टू मिशन करवाया गया उसके अंदर भी ये इंक्लूड है जो कि रहे हैं। तो ये नाम भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। समझ गए मेरी बात? याद है ना, पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा अमेरिका। <laughs> अभी रिसेंटली ट्विटर के जब सीईओ बनाए गए थे दोस्तों पराग अग्रवाल जी को, तब एक ये स्टेटमेंट काफ़ी जो है वो फेमस हुआ था और काफ़ी हद तक सही भी लगता है, नहीं पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा अमेरिका। <laughs> क्योंकि सारे इंडियंस पढ़ लिख कर जो है फर्दर स्टडीज़ के लिए अमेरिका जाते हैं, फिर वहीं की ही कंपनीज को डेवलप करते हैं, वहीं के ही जीडीपी में, वहाँ की सब चीज़ों में ग्रोथ में बेनिफिट होता है। मतलब <laughs>
पढ़ेगा इंडिया
बहुत ही अजीब बात है, मतलब देश के आपको बताया था ना मैंने कि पाँच लाख लोग हैं जो कि देश छोड़ के चले गए, मतलब तो इनको रोकना बहुत ज़रूरी है, इस टैलेंट को यहाँ पे ही यूटिलाइज करना बहुत ज़रूरी है। चलिए नासा की बात करें तो national aeronautics and space administration दोस्तों, नासा हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन के अंदर। फिर और आप देख सकते हैं 1958 में इसका फॉर्मेशन हुआ था, है ना, वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है और अभी बिल नेल्सन है जो कि इसके एडमिनिस्ट्रेटर है जो कि माने जाते हैं। ठीक है गाइज,
बहुत ही अच्छी बात है, मतलब देश के आपको बताया था ना मैंने कि पाँच लाख लोग
ठीक है, चलिए, और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, इसका बजट देखिए, नासा का <laughs> बजट देखिए, नासा का नासा का बजट है 22 बिलियन डॉलर का। ओके, वहीं पे ही दोस्तों हमारे इसरो जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है, हेड्स ऑफ है दोस्तों हमारे इसरो के साइंटिस्ट को, आ, दो बिलियन डॉलर का बजट से भी दोस्तों हम लोग जो है वो दुनिया, दुनिया जीतने में काम कर रहे हैं। वैसे अगर मैं चाइनीज स्पेस एजेंसी की बात करूँ तो उनका बजट होता है ग्यारह बिलियन डॉलर। तो हम लोग देखिए कितने सस्ते किफ़ायती के अंदर जो है हम लोग कितना काम करते हैं।
बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, इसका बजट देखिए
ठीक है, चलो, और ये आइडिया किसका था नासा का बनाने का? Dwight D Eisenhower. Dwight D Eisenhower जो थे ना, उनके डी डी जिनको अपन कहते थे, उनके द्वारा आ, है ना इसरो के ये नासा की जो है शुरुआत करी गई थी, है ना, National Aeronautics and Space Administration, उनके द्वारा ही इसकी स्पेस प्रोग्राम है जो कि शुरुआत करी गई थी। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं डीआरडीओ को लेकर। ठीक है गाइस, तो डीआरडीओ ने दोस्तों क्या किया है, वर्टिकली लॉन्च किया है short range surface to air missile. देखो पहले क्या होता था कि सरफेस टू एयर मिसाइल है ना, वो हॉरिजॉन्टली जो है छोड़ी जाती थी। अभी हमने दोस्तों टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट किया और हम इसको वर्टिकली भी दोस्तों लॉन्च कर रहे हैं। तो डीआरडीओ के द्वारा चांदीपुर जो है उड़ीसा की कोस्ट के ऊपर है ना, वहां से इसकी लॉन्चिंग है जो कि करी गई। ठीक है गाइस, इंडियन नेवी के लिए जो शिप है वहां से इसको ऑनबोर्ड करके छोड़ना ये उनके लिए काफ़ी बेनिफिट है जो कि रहेगा। तो ये रिसेंटली डेवलपमेंट है जो कि हुआ है, इससे ज़्यादा इसके अंदर ऐसा कुछ और नहीं है। तो ढाई किलोमीटर का इसका रेडियस है, आ, खाली करवा के, मतलब इसका नहीं, खाली करवा के जो है वहाँ से ये लॉन्चिंग है जो कि करी गई है। ओके, शॉर्ट रेंज है, मतलब शॉर्ट रेंज का मतलब होता है दो सौ, सौ दो सौ किलोमीटर तक की रेंज के अंदर है, आ, जो कि ये मार करती है। इसकी जो रेंज है वो है पचास से साठ किलोमीटर की।
इंडियन नेवी के लिए
ठीक है, पचास से साठ किलोमीटर की इसकी ऑपरेशनल रेंज। चलिए आगे बात करते हैं जनसत्ता की। दोस्तों जनसत्ता की बात करें तो यहाँ पे है दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा, एक बार वीडियो को शेयर कर देना गाइज,
किलोमीटर का इसका रेडियस है, मतलब इसका नहीं, खाली करवा के और नहीं है, तो ढाई किलोमीटर का इसका रेडियस है।
एक बार वीडियो को शेयर कर देना ताकि व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, सब जगह पे शेयर की जा सके और भी बच्चे देख सकें।
शॉर्ट रेंज है, मतलब शॉर्ट रेंज का मतलब होता है दो सौ, सौ दो सौ किलोमीटर तक की रेंज के अंदर।
कोई बात नहीं यार, ऐसी बात नहीं है। अरे भाई होगा डेवलपमेंट, ऐसी बात नहीं है यार, आप करोगे हम करेंगे, सब मिलके करेंगे, ऐसी क्या बात है। देखो कमियां जो है वो किसी भी देश में बहुत सारी होती हैं, है ना, और कमियां ऐसा नहीं है कि किसी भी दुनिया के ऐसा कोई देश है जो कि कमियां किसी में भी नहीं है, सब जगह पे कमियां होती है। कमियों को इम्प्रूव करना ही एक नागरिक का काम होता है, है ना। तो आप भी कुछ अच्छा करो लाइफ में, बढ़िया पढ़ाई करो, बढ़िया नौकरी लगो या कोई अच्छा काम करो बड़ा, है ना, कहीं ना कहीं कॉन्ट्रीब्यूशन करो किसी ना किसी चीज़ के अंदर, धीरे धीरे चीज़ें इंप्रूव होती है यार। ओके, ऐसा थोड़ा ना होता है। चलिए ठीक है, तो दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा दोस्तों सुरक्षा मेला है जो कि कल से इंडिया के अंदर लगाया जा रहा है, जो कि कहाँ पे, दिल्ली के अंदर है, जो कि होने वाला है। तो दक्षिण एशिया के सबसे बड़े सुरक्षा, नागरिक सुरक्षा और अग्नि सुरक्षा मेले के चौदहवें संस्करण International Fire and Security Exhibition and Conference India Expo कहाँ पे, दिल्ली के अंदर है, जो कि करवाई गई है। इसको ई फार्मा इंडिया भी, ई फार्मो इंडिया भी कहा जाता है। समझ गए, फायर एंड सेफ्टी को लेकर दुनिया भर की कंपनी यहाँ पे अपना डेमो देती है। आगे बात करते हैं इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे को लेकर, सेवन्थ ऑफ दिसंबर। तो पूरी दुनिया में सात दिसंबर को इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे है जो कि दोस्तों मनाया गया।
ओके गाइज, और थीम रखी गई है advancing innovation for global aviation development, ये इसकी थीम है जो कि रखी गई है। हालांकि जो थीम है वो इनकी हर पाँच साल के अंदर है, जो कि पाँच साल के लिए एक थीम है जो कि रखी जाती है। कई सारे ऑर्गेनाइजेशन की थीम पाँच साल के लिए एक ही थीम होती है, है ना। तो शिकागो के अंदर दोस्तों 1944 के अंदर ये एग्रीमेंट साइन हुआ था। पूरी दुनिया सिविल एविएशन को प्रमोट करना, हेल्प करना, मदद करना, ट्रैवल करवाना, एक दूसरे को कल्चर को जानना, जगह को जानना, इसको प्रमोट करने के लिए इसको बनाया गया था। समझ गए? एयर स्पेस, सेफ्टी, सस्टेनेबिलिटी और सिक्योरिटी को आगे बढ़ाने को लेकर। ओके, चलिए, ये भी एक तरीके से क्या है, स्पेशलाइज्ड और फंडिंग एजेंसी है यूएन की। फ्लाइट का इंस्पेक्शन करना, air navigation, border cross procedure, protocols, ये सब है जो कि इसमें देखे जाते हैं। टेक्निकल बॉडी भी इसकी बना रखी है। अकॉर्डिंग टू द यूएन दोस्तों 12 करोड़ पैसेंजर जो है वो डेली बेसिस पे ट्रैवल करते हैं पूरी दुनिया में। कोई ना कोई कहीं ना कहीं ट्रैवल कर रहा होता है, 12 करोड़ लोग। ओके, पूरी दुनिया में बात करें दोस्तों तो नियर बाय साढ़े छः करोड़ लोगों को दोस्तों जॉब भी जो है वो इस इंडस्ट्री से मिलती है। हमारे देश में भी मेरे ख्याल से कोई 40 से 50 लाख जो जॉब है वो टूरिज्म इंडस्ट्री के अंदर देखने को मिलती है। ठीक है गाइस, मतलब टूरिज्म में मिलाकर ट्रैवल, एयर ट्रैवल इंडस्ट्री में, ये तो सिर्फ एयर ट्रैवल की बात करी गई है, मतलब मैं तो पूरी ट्रैवल इंडस्ट्री की बात कर रहा हूँ, तो हमारे देश में भी बहुत ज़्यादा है। ओके गाइज, और ये देखिए हर पाँच साल के अंदर जो है इसकी थीम है जो कि सेलेक्ट करी जाती है। 2019 में सेलेक्ट करी गई थी और अब जो 2024 के अंदर जो कि इसकी नेक्स्ट थीम है जो कि सेलेक्ट करी जाएगी। मतुआ के बारे में बात करते हैं। मतुआ क्या है दोस्तों? मतुआ एक इन अनइनहेबिटेड वॉल्केनिक आइलैंड है, एक छोटा सा आइलैंड है यार, 5-10 किलोमीटर का। उसके पीछे दोस्तों जो है वो काफ़ी यहाँ पे काम है जो कि हो रहे हैं और हमारे लिए करंट अफेयर के लिए दोस्तों न्यूज़ है जो कि तैयार हो जाती है। ये दोस्तों कहाँ पर है? ये कुरिल आइलैंड है नॉर्थ पैसिफिक के अंदर। नॉर्थ पैसिफिक जो, जो ओशन है उसी के अंदर जो रशिया और अलास्का के बीच वाला जो एरिया है नीचे वाला है ना, वहां पर एक छोटे से आइलैंड है, बहुत सारे उनको कुरिल आइलैंड्स कहते हैं। सी है वहां पे एक, उसको बोलते हैं ओजेस्टक सी, उसी वाले एरिया के अंदर। ठीक है, 16 किलोमीटर है गोलोविन स्ट्रेट से और रिंग ऑफ फायर वाले जोन के अंदर ये लोकेटेड है। ये देख सकते हो आप, ये पैसिफिक ओशन है, ये लाइन से दोस्तों कुरिल आइलैंड है और इसी के अंदर ये देखिए छोटा सा है मथुआ, है ना। ये आपके जापान और सारे कंट्री है, रशिया, इन सब के बीच में है, समझ गए। तो रिसेंटली क्या हुआ, रशियन मिलिट्री ने दोस्तों वहाँ पे एक डिफेंस मिसाइल सिस्टम है जो कि डिप्लॉय कर दिया है बेसिन सिस्टम मथुआ आइलैंड के ऊपर। ये मथुआ आइलैंड दोस्तों वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद में सोवियत यूनियन ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया था, जापान ने भी इसके ऊपर मिलिट्री बेस लगा दिया था। ओके, और जब सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन हुआ तो उसके बाद में उसका फंडिंग की वजह से उसने वहाँ पे काम करना बंद कर दिया। जापान भी वर्ल्ड वॉर हार गया, उसके बाद उसने भी बंद कर दिया। लेकिन रिसेंटली दोस्तों क्या हो गया, एक कोस्टल डिफेंस मिसाइल सिस्टम है जो कि दोस्तों 500 किलोमीटर रेंज के लिए सो रशिया के द्वारा वापस से यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया गया है, समझ गए।
ये डिप्लॉयमेंट के बाद में वापस से दोस्तों चिंता हो गई सभी देशों को कि ये क्या कर रहा है रशिया। तो ये सी ऑफ ओजस्टक बोलते हैं इसको। ये एक बहुत ही छोटी सी सी है, मतलब बहुत ही शैलो सी है, जैसे कि हमारी मेरिडियन है, ब्लैक सी है, इंडियन ओशन है, इसी तरीके की है ओजस्टक। तो इसी वाले ये देखिए, ये बोलते हैं इसको सी ऑफ ओजस्टक। ये सर्बिया है, ये रशिया वाला पूरा एरिया है, बेरिंग सी है, अलास्का और रशिया के बीच में, यूएसए और रशिया के बीच में है ना, ये कुरिल आइलैंड्स है, समझ गए। जापान भी इसके ऊपर दोस्तों अपना हक है जो कि जमाता है, ग्यारह किलोमीटर का है, वॉल्केनिक आइलैंड्स है, ठीक है। आगे बात करते हैं पैनिक्स 21 को लेकर। ये जो पैनिक्स 21 है दोस्तों, ये क्या है? ये एक human assistance and disaster relief exercise है जो कि बिम्स्टेक कंट्रीज के द्वारा करवाई जा रही है। आपको मालूम है दोस्तों कि हमारे बे ऑफ बंगाल के अंदर काफ़ी सारे साइक्लोन्स हैं जो कि अभी देखने को मिल रहे हैं, और जो बिम्स्टेक कंट्री है दोस्तों वो क्या करती है, वो काम क्या करती है, वो यही काम करती है कि जो बे ऑफ बंगाल से जो अटैच कंट्रीज है ना, है ना, वो सारे के सारे बिम्स्टेक वाले कंट्रीज हैं। तो वो सब मिलके पैनिक्स 21 एक ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंट एक्सरसाइज है जो कि कंडक्ट कर रहे हैं, समझ गए। जैसे कि देखो भूटान और नेपाल, इन दोनों को छोड़ दो आप, ये दोनों कनेक्ट नहीं करते, लेकिन फिर भी ये मेंबर है। उसके अलावा बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, इंडिया, थाईलैंड, ये सारे के सारे दोस्तों क्या हैं, ये बिम्स्टेक के मेंबर है। बिम्स्टेक की फुल फॉर्म क्या होती है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, समझ गए। ये सात देश जो कि साउथ एशियन और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में माने जाते हैं, जिसमें से दोस्तों एक थाईलैंड है जो कि एशियन वाला कंट्री है, बाकी सारे तो हमारे, ठीक है, इधर वाले कंट्रीज ही हैं। एम क्या है कि आपस में मिलकर नेचुरल डिजास्टर को मैनेज करना सीखे। पुणे के अंदर दोस्तों ये एक्सरसाइज है जो कि कंडक्ट करवाई जा रही है, समझ गए मेरी बात। ये देखिए, ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है बिम्स्टेक का? बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर है दोस्तों आपके ढाका के अंदर, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज है। चेयरमैनशिप जो है वो अभी किसके पास है? श्रीलंका के पास है, जो कि अभी इसकी बिम्स्टेक की चेयरमैनशिप है, और इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1997 के अंदर, समझ गए। ये बात आपको ध्यान रखनी है। हालांकि जो इसके सबमिट्स है वो होते नहीं है, बहुत ही रेयरली जो है इसके सबमिट होते हैं। अभी बोला जा रहा है कि भाई 2022 के अंदर जो है वो श्रीलंका के अंदर करेंगे अगला सबमिट बिम्स्टेक का, लेकिन होता नहीं है। जैसे कि लास्ट जो हुआ था वो 2018 के अंदर हुआ था, वो हुआ था नेपाल के काठमांडू में। उससे पहले 2014 में हुआ था, वो हुआ था म्यांमार के अंदर, है ना। तो बहुत ही चार चार साल के अंदर लोग जागते हैं, छोटे छोटे कंट्रीज है इसके अंदर हमारे पड़ोसी पड़ोसी, तो वो कर लेते हैं। आगे बात करते हैं यूतू दो को लेकर। अब ये यूतू क्या है दोस्तों, ये चाइनीज के द्वारा भेजा गया एक लूनर रोवर है जो कि लॉन्च किया गया था चैंग 4 मिशन के साथ में मून के ऊपर। 2018 में इसको लॉन्च किया गया, 2019 में लैंड हुआ। अभी दोस्तों ये जो रोवर है ना, इसने क्या किया, एक मून के ऊपर है ना एक छोटा सा क्यूब है जो कि स्पॉट किया है।
और वो भी कहाँ पे? Far side of the moon की तरफ। आपको मालूम है ना कि मून भी दोस्तों घूमता है। अब आप बोलोगे सर अर्थ के ऊपर हम खड़े होते हैं तो हमारे को तो यहाँ पे घूमता हुआ दिखता ही नहीं है। तो आपको दोस्तों मून जो है वो घूमता हुआ कभी नहीं दिखेगा, क्योंकि मून जिस स्पीड से घूमता है और हमारी अर्थ जिस स्पीड से घूमती है दोनों सेम, ऑलमोस्ट दोनों सेम, मतलब मून खुद की एक्सिस पे जो घूमता है और हमारे अर्थ के चारों तरफ जो घूम रहा है वो सेम उसका ऑर्बिटल स्पीड है, तो जिसकी वजह से वो हमारे अर्थ के साथ साथ घूमता रहता है और हमें ऐसा लगता है कि मून घूम नहीं रहा है, लेकिन एक्चुअली में वो भी घूम रहा होता है, हमारी अर्थ भी घूम रही होती है, समझ गए। लेकिन हमें महसूस नहीं होता क्योंकि उसकी स्पीड जो है उसकी सेम होती है अर्थ के चक्कर लगाने की खुद की स्पिन के ऊपर। अब हमें जो नज़र आता है मून वो सिर्फ एक साइड का नज़र आता है, हमें नहीं पता कि उसकी दूसरी साइड दोस्तों क्या है, कैसा है मून, ये हमें नहीं पता। उसी वाली साइड को हम लोग क्या बोलते हैं, far side of the moon कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि जो दूसरी साइड है मून की वहाँ पे दोस्तों खड्डे बहुत ज़्यादा हैं और क्रेटर बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ही अजीब सा उसका सरफेस है जो कि देखने को मिलता है, लेकिन ये हमें नहीं पता, समझ गए। इसीलिए दोस्तों अभी far side of the moon के ऊपर चाइना के द्वारा मिशन है जो कि भेजा गया है और वो far side of the moon की मिस्ट्री के बारे में पता लगाएगा। ये देखिए अभी तो रिसेंटली एक क्यूब जो है ना उसके बारे में इसने पता लगाया, वहाँ पे एक क्यूब है जो कि उसको देखने को मिला है। ये देखिए ये एक इमेज है जो कि इसने भेजी है अर्थ के ऊपर। ये देखिए इस तरीके का ये छोटा सा क्यूब, अब ये क्यूब क्या है क्या नहीं है, है ना, और ये क्या मिस्ट्री है इसके बारे में तो तभी पता लगेगा तब इसकी इमेज को थोड़ा सा और स्टडी किया जाएगा, पता किया जाएगा, समझ गए। ये देखिए छोटा सा एक मिस्ट्री है बिल्कुल ये,
समझ गए। इसीलिए दोस्तों अभी far side of the moon के ऊपर चाइना के द्वारा मिशन है जो कि भेजा गया है और वो far side of the moon की मिस्ट्री के बारे में पता लगाएगा।
ठीक है। चलो
ये देखिए अभी तो रिसेंटली एक क्यूब जो है ना
चलिए, तो ये देखिए चैंग 4 नाम का मिशन था जो कि चौथा मिशन था चाइना का। चैंग 1 और 2 पहले ये कर चुके थे, चैंग 3 भी ये लोग कर चुके थे जो कि near side of the moon, जो कि हमारी नॉर्मल जो हमें मून दिखता है ना वहां पे इन्होंने भेजा था यूतू 1 के साथ में। अभी इन्होंने दोस्तों चैंग 4 मिशन भेजा है, वो फार साइड के ऊपर भेजा है चैंग 4, और इसके अंदर इन्होंने यूतू 2 रोवर है जो कि भेजा है।
स्टडी किया जाए
इसी प्रकार से चैंग 5 मिशन में ये क्या करेंगे, जो सैंपल है ना ये अर्थ के ऊपर है जो कि ये लोग लेके आएंगे, समझ गए। इस तरीके से ये लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। ये देखिए चैंग 4 स्पेसक्राफ्ट जो है, ये देखिए शिंगचैंग से ये मून की फार साइड के ऊपर भेजा गया है।
चौथा मिशन था चाइना का,
मून के ऊपर कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं है। जियोलॉजी जो मून की होती है उसको स्टडी करने को हम लोग बोलते हैं सेनोलॉजी, सेनोलॉजी ये बोलते हैं दोस्तों वर्ड, जिस अगर हम लोग जियोलॉजी ऑफ द मून के बारे में स्टडी करते हैं तो, ठीक है ना।
है ना, वहां पे इन्होंने भेजा था
ओके, तो फोर ये देखिए, ठीक है। तो ये जो यू टू है इसको इक्विप किया गया रेडियो आइसोटोप के साथ में, एक हीटर भी लगा रखा है क्योंकि टेम्परेचर सिस्टम को वहाँ पे कंट्रोल कर सके। 11 दिन दोस्तों इसकी कैपेसिटी है। वैसे रशिया ने जो है सबसे पहले हाईएस्ट रिकॉर्डेड वाला जो लूनर भेजा था उसका नाम था लूनो कुड वन, इसकी हाईएस्ट कैपेसिटी थी 29 दिन तक की, है ना। तो ये भी ध्यान रखिएगा, बाकी तो कुछ और इंपॉर्टेंट नहीं है इसके अंदर। ये देखिए ज़्यादातर जो इसकी डिफरेंट साइट है ना वहाँ पे more crater, more few maria, thicker crust, ये सब है जो कि देखने को मिलते हैं, जो far side of the moon है। पहली बार दोस्तों इसको लूना 3 एक रशियन स्पेस प्रोब के द्वारा 1959 में पता लगाया गया था, समझ गए। चलिए आगे बात करते हैं नई मंजिल स्कीम के बारे में। तो देखिए recently ministry of minority affair के द्वारा 2015 में नई मंजिल स्कीम है जो कि लॉन्च करी गई थी। एम क्या था कि जो हमारे माइनॉरिटी यूथ है उनको स्किल ट्रेनिंग है जो कि दिया जा सके। 2021 तक ऐसा बताया गया है कि 6.5 लाख युवाओं को दोस्तों स्किल ट्रेनिंग है जो कि इसके अंडर में दी गई है। 17 से 35 साल के बच्चों को दी जाती है जो स्कूल से ड्रॉप आउट है, जो यूथ दोस्तों फर्दर स्टडी नहीं कर पा रहा है, है ना, उनको क्या किया जा रहा है, सर्टिफिकेशन दिया जाता है स्किल ट्रेनिंग करवा के, ताकि वो ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर नौकरी है जो कि कर सके, जिसमें से 30% तो गर्ल्स को जो है रिजर्वेशन इसके अंदर रखा गया है। एम क्या है कि दोस्तों स्किल ट्रेनिंग जो है वो देश के यूथ को दिए जाए, जो माइनॉरिटी यूथ है जो स्कूल में नहीं पढ़ पाया है, ज़्यादा अच्छा काम नहीं, ज़्यादा अच्छी पढ़ाई नहीं कर पाता आगे जाके, या ज़्यादा जो है उसको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती है, तो उसको एक छोटा, उसको क्या किया जाए, उसको छोटे छोटे जो सेंटर्स होते हैं ना वहाँ पे उनको ट्रेन किया जाए ताकि वो कम्युनिटी डेवलपमेंट में, कंट्री, देश के डेवलपमेंट में हेल्प कर सके। समझ गए। माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के लिए माइनॉरिटी कौन कौन से हैं, बुद्धिस्ट, मुस्लिम्स, जैन, सिख, क्रिश्चियन और पारसीज। इसी प्रकार से एक और होते हैं डी नोटिफाइड कम्युनिटीज़ भी होती हैं जो कि सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड होती है, उनको हम लोग माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ नहीं कहते हैं, है ना। तो यहाँ पे जो ट्रेनिंग उन यूथ को दी जा रही है जिनके पास में स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट भी नहीं है, काफ़ी प्रॉब्लम होती है जब आपके पास में स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट भी नहीं होते तब। इसी प्रकार भी और भी कई सारी स्कीम पहले लॉन्च करी गई, जैसे कि सीखो और कमाओ, उस्ताद, हमारी धरोहर, प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम, नया सवेरा, ये सारे भी स्कीम है जो कि पहले लॉन्च करी जा चुकी है। इसी प्रकार से एक और आज का इंपॉर्टेंट डे जो कि कल था वो था Indian armed forces flag day 2021, जो कि दोस्तों 7 दिसंबर को पूरे देश में मनाया गया। आर्म्ड फोर्सेज फ्लैग डे, हमारे देश में जो जवान जिन्होंने देश के लिए दोस्तों शहादत दी है, जो देश के लिए बॉर्डर और ऑनर को प्रोटेक्ट करने के लिए दोस्तों अपनी जान दी है, उनको रिकग्नाइज करने के लिए, ऑनर करने के लिए दोस्तों हम लोग इस दिवस को मनाते हैं। ठीक है गाइज, चलिए 1949 के अंदर है जो इसकी, इसकी, इसकी शुरुआत है जो कि करी गई थी। हमारे Defence मिनिस्टर थे, उन्होंने कमेटी सेटअप करी थी और ऑब्जर्व करने के लिए बोला था आर्म्ड फोर्सेज फ्लैग डे 7 दिसंबर को। ठीक है, आज के दिन के इतिहास की बात करें 1856 में first Hindu widow marriage act act आया ऑफिशियली। 1995 के अंदर हमने इनसेट टू सी सैटेलाइट है, थर्ड इंडिजीनियस सैटेलाइट थी जो कि हमने भेजी थी ताकि हमारी टेलीविज़न और हमारे बाकी सारे सैटेलाइट सर्विसेज को मदद मिल सके। 1979 के अंदर स्मॉल पॉक्स को दोस्तों इरेडिकेट है जो कि पूरी दुनिया से डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कर दिया गया। वोकैबुलरीज की बात करें तो कॉन्क्रेटाइज का मतलब होता है किसी चीज़ को कॉन्क्रीट करना, ठोस बनाना। स्ट्राइड का मतलब होता है प्रगति करना। एक्सटॉल का मतलब होता है प्रशंसा करना। ये तीनों वर्ड बहुत अच्छे हैं। पैट्रोनेज का मतलब है सहायता करना। मरमर का मतलब है शिकायत करना और फाउंटेन हेड का मतलब है ओरिजिनल जो सोर्स होता है किसी भी चीज़ का उसको कहते हैं। एक ये दोस्तों आज का फन फैक्ट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग। एक चाइनीज फार्मर ने दोस्तों 16 साल लॉ की स्टडी करी ताकि एक केमिकल कंपनी को ऊपर वो केस कर सके, क्योंकि उसकी, उस केमिकल कंपनी ने उसकी ज़मीन को पॉल्यूट कर दिया था और उसके पास में इतने पैसे नहीं थे कि वो लॉ की बुक्स अफोर्ड कर सके, लॉयर अफोर्ड कर सके। तो उसने क्या किया, बुक स्टोर ओनर के पास में कॉर्न जो होते ना हमारे मक्का, उसको एक्सचेंज करके धीरे धीरे वो किताबें लेता, धीरे धीरे वो किताबें पढ़ता। ऐसे करते करते उसने 16 साल तक दोस्तों पढ़ाई करी, उस कंपनी के ऊपर केस किया और फाइनली दोस्तों केस भी जो है उसने जीत लिया। समझ गए? और सबको कंपनसेशन पूरे गांव को उसने दिलाया। तो ये देखिए दोस्तों जुनून खतरनाक लेवल का। चलिए इसके अलावा अगर आपको Unacademy पे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी हो तो बी एच यू टेन आप लगा सकते हैं, आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा इंडिया के किसी भी एग्जाम को लेकर। दोस्तों 9 तारीख से प्राइस हाइक होने वाली है सभी एग्जाम के लिए, तो आज ही जो है अपना सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा सो that आपको ज़्यादा प्राइस हाइक का सामना ना करना पड़े और आप अपनी अच्छी प्रिपरेशन कर सकें। आपको ऐप डाउनलोड करके मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पे आप 40 प्लस एग्जाम में से कोई भी गोल सेलेक्ट कर सकते हैं। प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन में 12 या 24 मंथ और बी एच यू टेन यहाँ पे लगा सकते हैं। ठीक है, एक बच्चे की एजुकेशन आप एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन के थ्रू कर सकते हैं। एक पिज़्ज़ा की कॉस्ट पे पाँच सौ रुपये पर मंथ में बच्चों को पढ़ा सकते हैं। Smile for all society dot O R G की वेबसाइट पर जाके वॉलंटियर का फॉर्म भी फिल कर सकते हैं। आज के क्वेश्चन है दोस्तों, इनसेट 2 सीरीज जो है वो कब लॉन्च करी गई? दूसरा क्वेश्चन है, नई मंजिल स्कीम कौन से साल में लॉन्च करी गई? योतू डोर रोवर कौन से मिशन के साथ में भेजा गया? Convention on international civil aviation कौन से साल में साइन किया गया? और पैनिक्स 21 एक्सरसाइज कौन से सिटी में कंडक्ट करवाई जा रही है? ठीक है गाइस, तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेगा। थैंक यू, गुड बाय। मिलते हैं 9 बजे वाली Unacademy के स्पेशल क्लास पे। Thank you.